तो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल MERE LADDU NATKHAT BAHUT पे। बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी कामिका एकादशी के दिन मैंने श्रावण में आने वाली जो है ना आज जो मैं एडिट करके डाल रही हूँ तो आपके साथ शेयर करती हूँ। इस तरह से मैंने कामिका एकादशी के लिए श्रावण की और एकादशी के लिए कलर कॉम्बिनेशन बिठाकर मैंने इस तरह की ड्रेस बनाई थी। तो बहुत ईजी वे में मैं बनाना बताऊंगी। देखिए इसमें ग्रीन और येलो दोनों ही लुक आ रहा है, तो ग्रीन भी आ गया और येलो भी आ गया, जिस तरह से हम कामिका एकादशी के दिन पहना सकते हैं बनाकर। अगर आपके पास भी इस तरह की लेस पड़ी हो तो उसे यूज़ कर सकते हैं येलो कलर के फैब्रिक पे, या फिर येलो कलर का फैब्रिक नहीं हो तो येलो कलर की लेस और ग्रीन कलर का फैब्रिक पे इस तरह से यूज़ कर कर आप अच्छी सी सुंदर सी प्यारी सी ड्रेस बना सकते हैं। कितनी सुंदर सी लग रही है देखिए। ईजी वे में बनाना बताइए मैंने आपको, वॉच ज़रूर करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को शेयर ज़रूर करना। चलिए देख लेते हैं किस तरह से बनाई है हमने। तो फ्री मेरे पास ये प्रिंट है ना, अस्तर देखिए अस्तर वाला हो तो अस्तर वाला ले सकते हैं आप। मेरे पास प्रिंट वाला था तो मैंने ले लिया है। चार इंच इसकी चौड़ाई है, बत्तीस इंच इसकी लंबाई है। तो आप लंबाई चौड़ाई अपने laddugopal ji के हिसाब से ले सकते हैं। आपके पास जितने बड़े laddugopal ji हैं, बस मैं आपको तरीका बता रही हूँ। इस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो बहुत ही सुंदर सी प्यारी सी इजी वे में ड्रेस बन जाएगी। इसे साइड में रख देते हैं। तीन इंच चौड़ाई और दस इंच लंबाई की एक और पट्टी ले लिए हैं और तीन इंच ही लंबाई है और दस इंच लंबाई की दो पट्टियां हैं, ये इक्वल ही इस तरह से ले लेंगे, लेस ले लेंगे। बस अब इसी से हम laddugopal ji की ड्रेस बनाने वाले हैं और बहुत ही सुंदर सी बनाने वाले हैं। लुक तो आपने देख लिया है। तीनों साइड से इसे फोल्ड करके स्टिच करना है देखिए, ताकि हमारे धागे रेशो जो भी होते हैं वो निकले नहीं। तो कंफर्टेबल ड्रेस बनाने वाले हम, वॉशेबल ड्रेस बनाने वाले हैं। सावन में इसी तरह की ड्रेसें बना बनाकर अपने laddugopal ji को पहना सकते हैं। सीधी पट्टी से बनने वाली ड्रेसें बहुत ही ईजी होती है। आप चाहो तो अस्तर भी लगा सकते हो, तो फैब्रिक थोड़ा सा मोटा है। हमारे यहाँ पड़ रही है गर्मी, तो मैं ज़्यादा हैवी कपड़े अपने laddugopal ji को नहीं पहनाती हूँ, ना राधा रानी जी को पहनाती हूँ, ना ज़्यादा श्रृंगार उनका करती हूँ, क्योंकि हम ही नहीं सहन कर पाते हैं इस तरह की उमस वाली गर्मी। तो फिर वो तो हमारे छोटे छोटे laddugopal ji राधा रानी जी है। तो कोशिश यही कर रही हूँ तो मैं आपके साथ शेयर करती जाऊँगी, ठीक है। देखिए पूरी पट्टी को इस तरह से धीरे धीरे करके फोल्ड करके स्टिच कर लेना है। ये हमारी पट्टी तैयार हो जाएगी। सीधी पट्टी से ड्रेस बनाना बहुत ही आसान और सरल होता है और झटपट भी बन जाती है। देखिए अगर बिगनर हैं तो आपको आधा घंटा लग जाएगा। मैंने तो ये पंद्रह बीस मिनट में ये ड्रेस बनाकर तैयार कर ली थी। देखिए आप लेस लगा लेंगे, लेस की चॉइस आपकी है, आप किस तरह से लगाना चाहते हैं। लंबी देखिए चौड़ी लेस हो तो इस तरह से लगा सकते हैं। देखिए मैंने पूरे घेर को कवर करने के लिए इस तरह से लगाया है और आप कोने को बिठा देंगे इस तरह से फोल्ड करके इसको घुमा के लेके आएंगे लेस तो कोना भी बैठ जाएगा और यहाँ पे सुई को अटका देंगे। अटकाने के बाद थोड़ी सी फैब्रिक से ऊपर रखिए लेस, ताकि देखिए कितना सुंदर सा प्यारा सा लुक पाइपिंग वाला आ रहा है ना इसमें। इस तरह से लेस लगाएंगे तो बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनती है। देखिए कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप येलो और ग्रीन ही लें। आपके पास जो फैब्रिक बचा है, पड़ा है, उसी से ही आप ड्रेस बनाकर अपने राधा कृष्ण को बनाकर पहना सकते हैं। ट्राई करते रहेंगे तो बेस्ट ड्रेस बनाकर आप भी पहना सकते हैं। तो आपको बस ट्राई करने की देर है। ट्रस्ट मी, मेरे से सुंदर और प्यारी ड्रेस है आप बनाकर अपने राधा कृष्ण को पहना कर ये वाली सेवा भी प्रदान कर सकते हैं। देखिए एक और बार आपको ना इस तरह से बिठा लेंगे, थोड़ा सा अंदर डाल के फोल्ड करना होता है तिरछा करके, और देखिए इस तरह से अटका देंगे सुई और फैब्रिक को घुमाएंगे तो फैब्रिक कहीं नहीं निकलेगा और स्टिच हो जाएगा आगे तक। अब ये चौड़ी थी लेस तो हमें दो बार स्टिच ज़रूर करना है इस पर, और पतली लेस हो तो एक बार भी कर सकते हैं। पतली पतली लेस हो ना तो उसको दो तीन बार करके भी आप पट्टी पे लगा सकते हैं। इस तरह से सीधी पट्टी तैयार हो जाती है और उससे ड्रेस बनाने का लुक भी बहुत ही सुंदर सा आता है, ड्रेस भी बहुत सुंदर बनती है। तो इजी वे में मैं आपको बनाना बता रही हूँ ताकि आप अपने राधा कृष्ण को, युगल सरकार को बनाकर पहना सकें। और अगर आपको पसंद आती है मेरी बनाई हुई वीडियो में ड्रेस है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब प्लेट्स डालेंगे, पतली पतली प्लेट्स डालनी है हमें। इस तरह से यहाँ से धागे को कट कर देते हैं। देखिए इस तरह से नीचे है ना फैब्रिक को इक्वल ही रखना है क्योंकि नीचे से हम कट नहीं कर सकते हैं ना, तो इसलिए नीचे से ऐसे ही रखें। और ऊपर से है ना थोड़ा सा छोटा बड़ा भी चल जाएगा क्योंकि हम बाद में फैब्रिक को थोड़ा कट करके इस पर कमर पट्टी लगा देंगे। तो देखिए थोड़ी थोड़ी इस तरह से प्लेट्स लेते जाएंगे। बिगनर है तो एक एक प्लेट लेके इस तरह से स्टिच करेंगे ना तो सेट हो जाएगी ये प्लेट्स और बिल्कुल ही सुंदर सा घेर तैयार हो जाएगा सर्कल में। किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी आपको इस सर्कल में बनाने के लिए प्लेट्स को। तो देखिए एक एक करके डालने, देखिए इस तरह से एक एक करके डाल लें। और देखिए मैं कैंची की मदद से इसको अंदर डालती जा रही हूँ। हमारी ये तैयार हो गई है। इस पर मैंने तीन इंच की जो पट्टी ली थी वो फोल्ड करके दो बार लगा दी है और इस पर ही मैं अब ये डोरी लगा के स्टिच कर दूंगी। डोरी लगाते समय आपको दो बातों का ध्यान रखना है, जिस तरह से फोल्ड करें उसी तरह से फोल्ड करें और अगर चौड़ी कर रहे हैं तो चौड़ी करें, पतली कर रहे हैं तो पतली करें और नीचे की प्लेट्स का भी ध्यान रखें और डोरी पर स्टिच नहीं करना होता है। नीचे की प्लेट्स को इक्वल करते हुए करें ताकि पलट जाती है ना प्लेट्स, तो फिर वो होता है खोलने में दिक्कत होती है। लास्ट में आपने जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ा था ना उसको अंदर की साइड फोल्ड करके डोरी को भी अंदर करके स्टिच कर देंगे। बस हमारा ये लहंगा घेर जो भी क्या है आप तैयार हो जाएगा, ठीक है। अगर चाहें तो यहाँ पे भी ऊपर के साइड आप लेस लगा सकते हैं, पर मैंने बोला ना चौड़ी लेस है तो नीचे ही बहुत ही सुंदर से आ गई। देखिए हमारी डोरी कहीं पे भी नहीं अटकी है। अब इसको साइड में रख देंगे। अब अब आप है ना मुकुट के लिए या फिर चोली के लिए एक ही तरह से डोरी ये है ना पट्टी तैयार होती है, तो दो बार फोल्ड कर लेंगे। लंबाई चौड़ाई तो मैंने शुरुआत में ही बता दी थी, एक बार और आपको नाप के बता दिए। अब इसको दो बार फोल्ड करने के बाद स्टिच कर लेंगे। देखिए अगर आप चाहते हैं इस तरह की चोली बनाना तो इसी तरह से आप तैयार कर लें, पर मैं ये मुकुट के लिए तैयार करूँ, ये चोली भी इसी तरह से तैयार होगी। मैं चोली अभी आगे आपको बताऊंगी कि मैं किस तरह से चोली बनाने वाली हूँ, ठीक है। पहले मुकुट के लिए ये पट्टी हमने स्टिच कर ली है, तो स्टिच करने के बाद अब इस पर भी हम लेस लगा लेंगे। हमारी बिगनर हो तो पहले स्टिच कर लें और फिर उसके बाद लेस लगा लें। और अगर आपको स्टिच आती है, सिलाई आती है तो दोनों को एक साथ भी कर सकते हैं। तो डबल सिलाई फेर के इसको भी लॉक कर लेते हैं, हमारी पतली सी पट्टी तैयार हो जाएगी। इससे हम मुकुट बनाने वाले हैं। तो आठ इंच की इसकी लंबाई रखूँगी मैं, लंबाई ज़्यादा है, दस इंच है, तो मैं इसको कट करके आठ इंच कर दूँगी। क्रॉस में मैं आपको आपको अभी बता दूँगी मुकुट किस तरह से बनाती हूँ मैं। तो पूरी ड्रेस कंप्लीट हो जाएगी। तो हम कामिका एकादशी के दिन में, आज के दिन मैंने जो कम्युनिटी पोस्ट डाला है उसमें laddugopal ji का श्रृंगार करके ड्रेस बना के डाला है, न्यू ड्रेस बनाई है laddugopal ji को, तो आप लाइक कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हमने साइड में रख दी है पट्टी को तैयार करके। अब मैं लेस से ही चोली बनाने वाली हूँ, तो आठ इंच की लंबाई में मैं लेस को कट करके हटा लूँगी यहाँ से। और फिर ये चौड़ी लेस है और सॉफ्ट भी है, तो वो laddugopal ji को कष्ट भी नहीं होगा। तो आप कलर कोई सा भी बीच में ले सकते हैं, पिंक भी ले सकते हैं, ग्रीन भी ले सकते हैं। तो एक पे एक चढ़ा के इसको क्या करना है, हमें स्टिच कर देना है। बीच में से एक इंच तक का हम स्टिच कर देंगे यहाँ से, और स्टिच डबल स्टिच करेंगे ताकि सिलाई हमारी खुले नहीं। देखिए बिना कट करे हम लेस से ही चोली बना सकते हैं। अब इसको घेर के साथ अटैच कर सकते हैं। यहाँ पे मार्क कर लेंगे बीच में एकदम सेंटर में, और इस लेस को इस तरह से लगा देंगे और स्टिच कर देंगे। बस हमारी ड्रेस कंप्लीट हो जाएगी। और हमने मुकुट के लिए जो पट्टी तैयार करी थी उसी पट्टी से हम आ, अभी मुकुट भी बनाकर बता दूंगी मैं आपको। क्रॉस में ही करना है, laddugopal ji का मार्क के अकॉर्डिंग करना है। तो देखिए कभी-कभी प्लीज़ थोड़ी सी वॉइस नॉइज़ आएगी, इसको इग्नोर करना। पास में मकान बन रहा है जिसमें ठोका पिटी हो रही है तो उसकी नॉइज़ आती रहेगी। तो मैं कोशिश यही कर रही हूँ जल्दी जल्दी रिकॉर्डिंग करके आपको क्लियर बातें बता सकूँ, ताकि आप भी अपने laddugopal ji को इस तरह की ड्रेस बनाकर पहना सकें। आठ इंच की हमने लंबाई ले ली है, मैंने आपको बोला ही था। और इसको इस तरह से क्रॉस करना है, कोई सा भी कलर ऊपर नीचे कर सकते हैं आप। क्रॉस में करके इस तरह से फोल्ड करके laddugopal ji के सर के माप के अकॉर्डिंग स्टिच कर सकते हैं। हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई है, बहुत ही सुंदर सी प्यारी सी ड्रेस बनी। आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। पहने हुए laddugopal ji कैसे लग रहे हैं इस ड्रेस में वो भी बत-, बताना ज़रूर। जो भी चीज़ आपको इस वीडियो में पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को शेयर कर ज़रूर करना। राधे राधे।